महोबा में ग्रामीडों ने लगाया कोटेदार पर राशन आदेने का आरोप पूरा मामला विकासखंड पन्वाडी के कोहनिया गाउं का है जहां पर कोटेदार कमला पत पर ग्रामीडों ने ये आरोप लगाया है कि कोटेदार आट दिन पहले राशन काड़ ले लेता है और अगूठे लगवा लेता है इसके बाद जब हम राशन लेने जाते हैं तो कह देता है कि राशन खतम हो गया महीव रद्यमहिला ने बताया कि उसे एक वर्षिस से राशन नहीं दिया गया है तथा कोविड उनिस के चलते हुए बच्चों को दिये जाने वाले राशन को भी कोटेदार द्वारा नहीं दिया गया है ग्रामीडों में इस बात को लेकर भारी आक्रोश है अब देखना ये है कि उच्च अद्धिकारियों वारा ग्रामीडों की क्या साहता की जाती है कोटा नहीं देता है अहोगे घरलता है अच्च ठीक समय है क्या सब्सक्राइब कि आ ऐए ओकटा नहीं दो Mercury 3 अचरत में तुम्हें अच्च ठीक है तूम्हारे नाम क्या बेटा। तुम्य भी नहीं देता है। जितने लोग खुडें किसी को कहल लहींימ देता है। क्या बोलता है। क्या नाम है माताजी? कहा के हूँ? क्या होगह? कि बेजान लेके। कोटेदा कुंग नाम का माताजी। पूरा नाओ जवार लार काको नाओ अमा तरफ देखो बाप क्या बोलता क्या बोलता कोटेदा कितने माइने से पार साल काट लेट के मान्या हुआ जो तैंदी बनाहां जो में यहां सब्क्राइब के टाओं है कोटेदार कमरा पात अब करीप खां कीनिया कुछ determination क्या बात बात तो एक मिलता है। यह मिलता है यह बोलता है कि आप गताम हो जाओ आज आहीगा देंगे। तुम्हारा रासन काट पर नहीं आएगा नहीं देंगे रासन कार्ट साभुची के पास आठ दिन पहले रख देता है साथ आठ दिन पहले रख लेता है हूँ